नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। देखिए, बिहार में चुनाव प्रचार का दौर शुरू हो चुका है और पीएम मोदी के साथ ही महागठबंधन जो है वो भी अपनी रैलियों को संबोधित कर रहे हैं, जिसमें Tejashwi Yadav मुखर होकर के बोल रहे हैं। तो एक तरफ जो है पीएम मोदी भी बिहार का लगातार दौरा कर रहे हैं। आज जो है नवादा में पीएम मोदी आ रहे हैं और चार दिनों के बाद जो है बिहार में ये दूसरा दौरा होगा पीएम मोदी का, जिसमें सभी नेता मौजूद होंगे। जिस तरीके से जमुई में सारे नेता नीतीश कुमार से लेकर सम्राट चौधरी सभी लोग मौजूद थे, चिराग पासवान, उसी तरीके से इस सभा में भी यानी नवादा में जो है सभी नेता मौजूद रहेंगे, चिराग पासवान भी मौजूद रहेंगे और साथ में चिराग पासवान के चाचा पशुपति पारस भी साथ होंगे। तो ये भी चर्चा चल रही है कि क्या इन दोनों में दूरियां अब कम हो गई है, तो दोनों एनडीए के पार्ट हो गए हैं, इसलिए दूरियां मिटाने में पीएम मोदी का यहां पे हाथ देखा जा रहा है। तो पीएम मोदी बिहार आ रहे हैं, इसलिए दोनों मंच पर उपस्थित होंगे। और नवादा इसलिए आ रहे हैं पीएम मोदी क्योंकि डॉक्टर सीपी ठाकुर हैं, बीजेपी के नेता है, उनके बेटे हैं विवेक ठाकुर, वो नवादा से चुनाव लड़ रहे हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि नवादा से आरजेडी कैंडिडेट हैं श्रवण कुशवाहा, जो कि वहां से हुंकार भर रहे हैं। अब इस बीच जो है Tejashwi Yadav आज बगहा जाने वाले हैं, लेकिन बगहा जाने से पहले Tejashwi Yadav 11 बजे आज जो है लाइव भी आने वाले हैं और लाइव में नवादा को लेकर के जो पीएम मोदी आ रहे हैं उस पर जो है वो कुछ अपने विचार रखने वाले हैं। लोकतंत्र को लेकर के वो विचार रखेंगे और Facebook चौपाल नाम दिया है इसे। लेकिन इससे पहले उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट भी किया है, नवादा को लेकर के उन्होंने कुछ पोस्ट किया है। उस पोस्ट को मैं आपको बताता हूं कि आखिर क्या है। तो Tejashwi Yadav ने पोस्ट किया है और नवादा को लेकर के पोस्ट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है, आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी की नवादा बिहार में होने वाली रैली को लेकर बिहार वासियों में उत्सुकता और उम्मीद है कि मोदी जी आज प्रदेशवासियों को भाषण में ये अवश्य ही बतलाएंगे कि वो बीजेपी के इंस्टीट्यूशनल, ऑर्गेनाइज्ड और सिस्टमेटिक करप्शन को छुपाने के लिए हमेशा विपक्ष और विपक्षी नेताओं को ही भ्रष्टाचारी तथा घोटालेबाज क्यों बताते रहते हैं। दूसरे पॉइंट में कहा है, पीएम बताएंगे कि कैसे विपक्ष के सभी कथित भ्रष्टाचारी नेताओं ने CBI, ईडी, IT की मदद से बीजेपी ज्वाइन की। पीएम बताएंगे कि कैसे और क्यों कथित विपक्षी भ्रष्टाचारी कमल छाप साबुन से नहाने एवं नारंगी वॉशिंग मशीन में धुलने के बाद बेईमान, भ्रष्ट और नकारे से ईमानदार, कर्मठ व सुयोग्य बन सभी केसों से बरी हो जाते हैं। तो एक कटाक्ष किया है Tejashwi Yadav ने और कुछ बिंदुवार तरीके से उन्होंने कटाक्ष करते हुए समझाया है जनता को। फिर चौथे पॉइंट में लिखा है कि पीएम बताएंगे कि जांच एजेंसियों की मदद एवं छापे के बाद इलेक्टोरल बॉन्ड्स के जरिए कैसे और क्यों बड़ी कंपनियां हजारों करोड़ रुपए बीजेपी के खाते में डालती है। पीएम बताएंगे कि कोई भी विपक्षी नेता कितना भी ईमानदार, नौकरीदाता, समतावादी, लोकतांत्रिक, लोकप्रिय, सच्चा, अच्छा और परिणाम उन्मुखी हो, लेकिन प्रधानमंत्री जी उसे बेईमान, भ्रष्ट, निकम्मा और बुरा क्यों बताते रहते हैं।
पीएम बताएंगे कि क्यों बीजेपी ने देश में सबसे अधिक परिवारवादी नेताओं को टिकटें दी है। पीएम बताएंगे कि क्यों जांच एजेंसियां बीजेपी नेताओं के घर छापा नहीं मारती, बीजेपी नेताओं की जांच क्यों नहीं होती। पीएम बताएंगे कि बीजेपी नेताओं का काला कारोबार, भ्रष्टाचार, कदाचार, दुराचार और अत्याचार माफ क्यों होता है। वो बताएंगे कि नोटबंदी से भ्रष्टाचार और काला धन कम हुआ कि नहीं। उन्होंने नोटबंदी में एक हज़ार का नोट बंद कर दो हज़ार का नोट शुरू क्यों किया था तथा बाद में उसे भी बंद क्यों किया था। पीएम बताएंगे कि उन्हें 2014 में युवाओं को प्रतिवर्ष दो करोड़ नौकरियां तथा बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की घोषणा क्यों की थी, लेकिन अब उस वादे को क्यों भूल गए। निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन परसेंट बिहारी ये भी जानते हैं कि प्रधानमंत्री जी देश भर में दस वर्षों से हो रहे बीजेपी के संस्थागत, संगठित एवं व्यवस्थित भ्रष्टाचार पर नहीं बोलने की बजाय उल्टे ही विपक्ष को भ्रष्टाचारी और घोटालेबाज बोलेंगे ताकि लोगों का ध्यान बीजेपी के भ्रष्टाचार पर न जाए। तो दस पॉइंट्स में जो है Tejashwi Yadav ने पीएम मोदी पर कटाक्ष किया है और उन पर कई सारे सवाल दागे हैं Tejashwi Yadav ने। तो Tejashwi Yadav बहुत ज़्यादा गुस्से में दिखाई दे रहे हैं और लगातार जो है पीएम मोदी पर हमला बोलते हुए नजर आ रहे हैं। कल जो है वो जमुई पहुंचे थे, जमुई में भी उन्होंने यही बातें की थी कि पीएम मोदी जो हैं वो कुछ भी कार्य नहीं कर रहे हैं और सिर्फ और सिर्फ जुमलेबाजी करते हैं, न तो रोजगार देते हैं, न तो कुछ विकास हो पा रहा है और अभी तक विशेष राज्य का दर्जा भी आखिर क्यों नहीं मिला है। तो ये सब सवाल है Tejashwi Yadav के और दस बिंदुओं में समझाया है कि किस तरीके से CBI-ED इन सभी के दबाव के कारण जो लोग हैं भाजपा में शामिल हो रहे हैं वो लोग बेदाग हो जाते हैं और जो लोग नहीं होते हैं उन पर दाग लगे रह जाते हैं और जो लोग भाजपा में जाते हैं वो नारंगी रंग के वॉशिंग मशीन में धुल जाते हैं और बेदाग हो जाते हैं। तो इस तरीके से जो है उन्होंने कटाक्ष किया है और ये सब बिंदुवार उन्होंने बातों को समझाया है। तो Tejashwi Yadav काफ़ी ज़्यादा मुखर होकर के बोल रहे हैं पीएम मोदी पर और अपने कार्यकाल को भी गिना रहे हैं। सत्रह महीना जो उन्होंने काम किया बनाम सत्रह साल वो कहते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि नीतीश कुमार के लिए उनके अंदर सॉफ्ट कॉर्नर है, क्योंकि वो हमेशा कह रहे हैं मंच से कि नीतीश कुमार को हाईजेक किया है बीजेपी ने, लेकिन बीजेपी को किसी भी तरीके से वो छोड़ना नहीं चाहते और पीएम मोदी पर खास करके वो हमला बोलते नजर आते हैं और बहुत कुछ बातें कर रहे हैं। जब पीएम मोदी कहते हैं कि देश के लिए वोट कीजिए, देश का विकास होगा, देश का हम विकास करेंगे, तो Tejashwi Yadav कल भी जमुई में कह रहे थे कि देश का विकास आखिर कैसे होगा, जब जब गांव विकसित नहीं होगा, गांव टोला विकसित नहीं होगा, तो आखिर कैसे जो है देश का विकास होगा। तो ये सब सोचने वाली बात है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको कैसी लगी ये जानकारी हमें कमेंट सेक्शन में जा करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। धन्यवाद।